बच्पन में मेरे पास सिर्फ एक डॉल थी और मैं उसे इतना सभाल कर रखती थी वो मेरे लाइफ का एक बहुत इंपॉर्टन पार्ट थी आज वो चीज मैंने दुबारा ची पास के पार्क में कुछ मजदूर काम करते हैं उनके साथ उनके छोटे बच्चे भी आते है मैंने ये डॉल उनने दी और शाम तक वो इस डॉल को अपने गले से ऐसे लगा कर घुम रहे थे जैसे उन्हें दुनिया की सारी खुशियां मिल गई हो ये डॉल सिर्फ साथ रुपे की है शद आपके और हमारे लिए इन साथ रुपे की उत्ति ज़्यादा कीमत ना हूँ पर उन गरीब बच्चों के लिए ये एक अन्मोल तफ़ा है हम बहुत सारी डॉल्स लेकर आते हैं और जब भी हमें कोई गरीब बच्चे दिखते हैं हमारी मेट्स के ये आसपास काम करने वालों के तो हम उने ही देते हैं आप भी ऐसा करके उन बच्चों के चैरे पर मुस्कान ला सकते हैं गवर्मेंट ने फाइनाशली वीक फामिलीज के लिए बहुत अच्छी पॉलिसीज बनाई हैं जैसे कि 12 रुपे साल में वो अपना एक्सिडेंटल इंशॉरेंस करा सकते हैं जिससे किसी अनफॉर्चुनेट मिस हापनिंग में उनकी फामिली को 2 लाख रुपे तक मिलेंगे ऐसी बहुत सारी पॉलिसीज हैं पेंशन की, लाइफ इंशॉरेंस की, हेल्थ इंशॉरेंस की अनफॉर्चुनेटली बहुत सारे लोग जो हमारे साथ जुड़े होते हैं जैसे हमारी मेड, ड्राइवर, प्रेस वाला इन पॉलिसीज का बेनिफिट नहीं ले पाते लाक आफ नॉलिज की वेज़े से, हम लोग उनकी हल्प कर सकते हैं इन पॉलिसीज में एन्रोल करवाने के लिए हमारे देश में किसी प्यासे को पानी पिलाने को बहुत बड़ा पुन्ने माना गया है इस भरी गर्मी में बहुत से लोग दिन बर बाहर काम करते हैं ताकि हम जैसे लोगों की लाइफ आसान हो सके तो अगर आपके या कोई कोल रिंक्स, पानी या जूस की बॉटल्स हो तो प्लीज उन्हें फैके नहीं बलकि नेक्स टाइम जब को डिलिविल बॉय, सबजी वारा या मजदूर आपको दिखें तो आप उन्हें पाने की बॉटल देज सकते हैं कोरोना ने जिन्दगी में ऑक्सीजन का मैत्स जिखा दिया आप और हम मिलकर इस लेसन को अपनी लाइफ में अडॉप्ट कर सकते हैं हर साल कम से कम एक पेड ज़रूर लगाएं और अगर आप अभी पेड नहीं लगा सकते तो लोगों को स्पेशल उकेजन्स पर प्लांट्स गिफ्ट करें ताकि दीरे दीरे इस चीज की इंपोर्टेंस हर घर तक पहुँचे एक बात सच है जब देने की बात आए तो सब कपड़े काम की लगते हैं और जब पहनने की तो हमारे पास कपड़े ही नहीं होते लेकिन कुछ चीज़े ऐसी हैं जो हमारे बिल्कुल भी काम की ना हो लेकिन किसी जरतमंद के वो बहुत काम आ सकती हैं जैसे पुराने कपड़े, कंबल, जूते, चपबल तो वो कपड़े जो आपको याद भी नहीं है कि आपके अल्मारी में रखे हैं आप उन्हें निकाल सकते हैं और किसी जरतमंद को दे सकते हैं इन सब छोटी-छोटी चीज़ों से शायद हम किसी के मदद कर पाएं और शायद हमारे दिल को पी सकून मिले